गर्मियों के मौसम में दही और दही से बनी हुई चीज़ें हमें ज़रूर खानी चाहिए। ऐसी एक मज़ेदार और आसान सी दही करी की रेसिपी मैं आपके लिए आज लेकर आई हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आइए बनाते हैं दही करी। तो सबसे पहले देखिए खलबत्ते में मैंने हरी मिर्चें डाली हैं चार, और उसी के साथ आधा चम्मच नमक डाला है। तो नमक और हरी मिर्चों को पहले थोड़ा सा दरदरा कूट लेते हैं।
फिर डालते हैं सात से आठ लहसुन की कलियाँ और एक इंच जितना अदरक का टुकड़ा। अब इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा दरदरा कूट लेते हैं। इसी में थोड़ा सा हरा धनिया भी डालेंगे।
इस मसाले को हमें थोड़ा सा दरदरा ही रखना चाहिए, इसलिए मिक्सर जार में मैं नहीं डाल रही हूँ। आप चाहे तो मिक्सर जार में भी पीस कर डाल सकते हैं, लेकिन मिक्सर जार में जो है एकदम फाइन पेस्ट हो जाता है। इस तरीके से अगर सिलबट्टे पर मसाला पीस कर हम इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो तीन से चार मिनट में ही ये कूट कर हो जाता है। ये देखिए अच्छी तरीके से इसका दरदरा पेस्ट बन चुका है। अब इसे अलग निकाल कर रख लेते हैं। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है दही करी। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मैं दिखाती हूँ आपको मसाला देखिए कितना अच्छी तरीके से दरदरा कूटा हुआ है मैंने। तो अब चलिए दही को फेंट लेते हैं नमक के साथ। तो दही मैंने एकदम गाढ़ी वाली ली है, इसमें पानी वगैरह बिल्कुल भी नहीं ऐड किया है। आधा से एक चम्मच जितना नमक डालेंगे इसमें और अच्छी तरह दही को फेंट लेंगे। Ingredients की लिस्ट मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। और हाँ, Instagram और Facebook पर भी मुझे ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो देखिए दही अच्छी तरह मैंने फेंट ली है। अब एक कढ़ाई लेते हैं और कढ़ाई को गर्म करके उसमें एक बड़ा चम्मच भर के तेल डालेंगे। तेल को गर्म होने के बाद देखिए ज़ीरा डालते हैं एक चम्मच और आधा चम्मच इसमें डालेंगे सरसों यानी कि राई। तो इन दोनों को थोड़ा सा चटकने देते हैं। तो गैस की फ्लेम अब लो कर लेते हैं। अब ये हल्के से गर्म हो चुके हैं। इसमें डालते हैं कटा हुआ प्याज। एक मीडियम साइज़ की प्याज को देखिए इस साइज़ के टुकड़ों में मैंने कट करके डाला है। एकदम बारीक भी नहीं करनी है और ना ही ज़्यादा मोटी रखनी है। इस दही करी को भी बहुत अलग अलग तरीके से बनाया जाता है। इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। तो प्याज को थोड़ा सा नरम कर लेते हैं। प्याज को एकदम बिल्कुल नरम नहीं करनी है। तो चलिए प्याज अब हल्की सी नरम हो चुकी है। अब इसमें डालते हैं एक चम्मच भर के सफ़ेद वाली तिल। इस सफ़ेद तिल को आप ज़रूर ऐड करिएगा, ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है।
और देखिए आधे चम्मच से भी कम मैंने इसमें हींग डाली है। तो हींग भी हमारी सेहत के लिए अच्छी होती है, खाने को भी हज़म करती है। अब जब तिल इसमें थोड़ा सा गर्म हो जाए, इसमें बाकी की चीज़ें डालेंगे। ये देखिए एकदम फ्रेश करी पत्ता डाला है मैंने। करी पत्ते को थोड़ा सा ज़्यादा ही डालिएगा, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है करी में। और साथ ही में दो मैंने लाल मिर्च भी डाली है सूखी वाली। तो गैस की लो फ्लेम पर ही हमें मसालों को अच्छी तरह भून लेना है प्याज के साथ। तो एक मिनट हो चुका है ये मसाले भी डाले हुए, अब बाकी की चीज़ें डालेंगे। अब जो मसाला हमने दरदरा कूट कर रखा था उसे भी डाल लेते हैं इसमें। और आधे चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर भी डालेंगे। तो हल्दी को मिला लेने के बाद दो मिनट के लिए और मसालों को भूनेंगे। बहुत ज़्यादा खट्टी वाली दही भी मत लीजिएगा ये करी बनाने के लिए। सिंपल से उबले हुए चावलों के साथ ये दही करी बहुत ही ज़बरदस्त लगती है खाने में। तो फ्रेंड्स, मेरे channel पर और भी कई तरीकों के मैंने वेज और नॉन वेज रेसिपीज़ अपलोड की हुई है। तो अगर आपको मेरे रेसिपीज़ और channel पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो तो लीजिए, बहुत अच्छी तरीके से मसाला जो है बन चुका है। अब जो हमने दही फेंट के रखी थी उसके ऊपर हम मसाले को डालेंगे। अब जैसे जैसे ये मसाला दही के साथ हम मिक्स करेंगे, देखिएगा दही कितनी खूबसूरत लगेगी और जितनी ये खूबसूरत बनकर तैयार होगी उतनी ये खाने में भी टेस्टी भी होती है। तो देखिए सारा मसाला मैंने डाल लिया है, बस थोड़ा सा कढ़ाई में रखा है। तो इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेने के बाद देखिए इस बॉल में से हम कढ़ाई में डाल लेते हैं सारी दही को। जैसे कि आप सब जानते हैं कि दही कड़ी को अब हमें गैस पर नहीं पकाना है, बस तड़का देना है दही के ऊपर और ये दही करी बनकर तैयार है। दही करी को आप थोड़ी सी पतली करना चाहते हैं तो थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर लीजिएगा। अब इसके साथ खाने के लिए देखिए हरी मिर्चों को भी हम फ्राई कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स कितनी प्यारी ये दही कड़ी बनकर तैयार है। चलिए मिर्चों को बना लेते हैं। तो ये देखिए लंबे साइज़ की जो फीकी वाली हरी मिर्च आती है बस उसे ही लेना है। और इसमें देखिए आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच मैंने ज़ीरा पाउडर डाला है, भुना ज़ीरा पाउडर। तो इन दोनों को मिक्स कर लेंगे और हरी मिर्चों में जो है ऐसे बीच में कट लगाएंगे और अंदर मसाला इसके भरेंगे। आप चाहे तो थोड़ा सा इसमें नींबू भी निचोड़ सकते हैं। ये फ्राई की हुई हरी मिर्चें दही करी के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो ये देखिए मसाले को इस तरीके से अच्छी तरह लगा लीजिएगा मिर्चों में। तो बस सारी मिर्चों में मैंने मसाला लगा लिया है। अब गैस पर तवा गर्म कर लेते हैं और इसमें आधा चम्मच मैंने तेल डाला है और एक एक करके हरी मिर्चों को इसमें रखकर हम प्लेट ढकेंगे, नहीं तो ये जो मिर्चें हैं ऊपर चटकने लगेंगी, इसलिए। तो कुछ सेकंड के बाद हम प्लेट को हटाएंगे और मिर्चों को ऐसे पलटते रहेंगे तेल में। तो देखिए अच्छे से ये फ्राई हो चुके हैं। अब ऊपर से थोड़ी सी सफ़ेद वाली तिल इसमें डालेंगे।
गैस की फ्लेम बंद कर लेते हैं और एक से दो मिनट के लिए प्लेट को ढक कर रखते हैं ऐसे ही, उसके बाद निकालेंगे। तो चलिए दही करी को और इन हरी मिर्चों को सर्व करते हैं। तो देखिए प्लेट में मैंने उबले हुए चावल, ऊपर से दही करी, साइड में हरी मिर्चें और थोड़ा सा अचार भी लगाया है। तो ये सिंपल सी दही करी की रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी के साथ अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.